असलाम अलेकूम, वल्कम बैक टू मैं चैनल, चलिए तो शुरुवात करते हैं, आज हम बनाने चारे हैं मलाई चिकन, ये बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है, तो आए बनाना शुरू करते हैं, हम यहाँ पर ले रहे हैं 2 स्पून चिली जिंजर गार्लिक पेस्ट, हमारा मसाला है, अगर आपका मसाला तेज है तो कम इस्तमाल करें, अब हम इसमें दालेंगे 1 थर्ट कप फ्रेश क्रीम, अगर पेस्पून ब्लैक पेपर पाउडर, अगर्म मसाला पाउडर, वन टीस्पून नमक, नमक आप अपने जरुवत के हिसाब से डाले, वन टीस्पून लाल मिर्ची की बुक्की, वन टीस्पून जीरा, और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अब हम इसमें डालेंगे 250 ग्राम चिकन, चिकन में यहाँ पर ब्रेस्पीस और विंग्स इस्तमाल कर रही हो, आप कोई भी पिस्स इसमें इस्तमाल कर सकते है, हमें इसे आदे घंटे के लिए मेरिनेट करना है हमें इसे अच्छे से मिक्स करके इसे रख देना है यहाँ पर मैं आपको एक और बात बता दू अगर आप इस रेसिपी को जल्दी में बना रहे हो आपके पास मेरिनेशन करने का टाइम नहीं हो तो आप इसे डाइरेक भी बना सकते है अब हम एक पैन लेंगे और उसमें 20 ग्राम बटर डालेंगे अब हम इसमें डालेंगे एक प्यास बारिक चॉप की हुई छोटी प्यास लेना है हमें ज़्यादा बड़ी प्यास नहीं लेना है और हम इसे दो मिनट के लिए भून लेंगे अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा सा पीस मेगी क्यूब का ये ओप्शनल है आप डालना चाहे तो डाले और अब हम इसमें डाल देंगे हमारी मेरिनेट की हुई चिकन और अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी और पानी डालके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसे ढाप कर पकाना है देखिए इसे पकते हुए पास मिनट हो चुके है अब हम इसमें चमच चला लेंगे ताके चिकन नीचे लगे न हमें चिकन ढाक कर ही पकाना है ताके चिकन जल्द ही गल जाए दर्मियान में आप पानी एड़ कर सकते हैं आप अपने जरुरत के हिसाब से करें आपको कितनी ग्रेवी रखनी है और चिकन को अच्छी तरह गलने तक पकाए देखिए करीब 20 मिनट हो चुके है और हमारी चिकन बिल्कुल ही अच्छी तरह से गल चुकी है हमने इसमें दर्मियान में आधा कप पानी डाला था और इसे पकाया था तो देखिए हमारी मलाई चिकन रेड़ी है तो अब हम इसे सर्फ कर लेते हैं देखिए तो तयार है हमारी मलाई चिकन मैंने इसे फ्रेश क्रीम डाल कर गार्निश कर लिया है अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करे, शेर करे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करे और बेल आइकन जरूर प्रेस करे इंशाला मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अलाहाफिस